देखों हम लोगों ने जो 4.3 exercise की थी उसमें question number 4 में मैंने आप लोगों को एक type सिखाया था जिस type में quadratic upon linear equal to quadratic upon linear रहता है या फिर इसको एक और तरीका है इसका लिखने का की quadratic upon quadratic रहता है और linear upon linear रहता है यह पढ़ाये थे तुमको यादा होगा शायद तो यह वही question है अगर आप ध्यान से देखें आपको नहीं लगता कि यह जो numerator में आपको यह जो term लिखकर दिया है इस particular term में यहाँ पर इसकी degree बराबर आपकी 2 है दिखरा है similarly नीचे में आपको जो यह लिखकर दिया है इसकी भी degree बराबर बोलो किती है इसकी भी degree बराबर 2 है तो ऐसे terms जीने में degree बराबर two होती है उनको basically हम लोग क्या कहते हैं quadratic equations को हम लोग क्या कहते है quadratic तो तुम्हेनी लगता कि यह question number four का one और two है यह भी quadratic upon quadratic वाले form के हैं और क्योंकि आपे degree one है तो जब degree one होती है तो उन लोगों को कहा जाता है linear तो यदि कि ये linear upon linear वाला form का है इसका मतलब अभी हम लोग जो question कर रहे हैं अभी हम लोग क्या कर रहे हैं अभी हम लोग exercise 4.4 का question number 4 कर रहे हैं ठीक है हम लोग अभी क्या कर रहे हैं exercise 4.4 का question number 4 कर रहे हैं तो तुम्हें नहीं लगता कि ये 4.3 में जो question number 4 था ये इन दोनों वाले questions में कुछ आपको समानता हैं दिख रही हैं कुछ similarity दिख रही हैं ऐसा नहीं लगता बिल्कुल मैडम बिल्कुल लगता हैं तो क्या हम लोग 4.3 में जब quadratic upon linear आता था उसको जिस तरीके से solve करके answer निका सकते हैं क्या तो answer is yes आप वो सेम तरीके से answer निकाल सकते हो बट आपकी जो 4.3 में question number 4 था वहाँ पे आप क्या यूज करते थे वहाँ पे आप properties यूज करते थे invertendo, componendo, dividendo, alternando फिर आप question को आगे बढ़ाते थे बट जो आपकी 4.4 exercise में जो question number 4 है ये exactly उपर वरे के जैसा ही है यहाँ पे आपको theorem of equal ratio का use करना है और theorem of equal ratio का use करके इस particular question को complete करना है अब चाहें तुम properties से question को solve करो या चाहें तुम theorem of equal ratio से question को solve करो answer में कभी कोई change नहीं आता है answer आपका हमेशा same रहेगा यानि कि अगर आपने property से किया और मैंने theorem of equal ratio से किया जो मुझे आसान लग रहा है ठीक है तो हम दुनों के answer अलग आएंगे ऐसा नहीं होगा answer same आएगा आप कोई भी तरीका use कर सकते हो तो अगर माल लेते हैं paper में अगर माल लेते हैं आपके school paper में आपको simply इतना लिखकर दे रही आ जाए question quadratic upon linear या quadratic upon linear के format में तो आपके दिमार्ग में doubt आएगा कि इस particular question को मैं कैसे करूँ मतलब इस particular question को मैं properties लगा के solve करूँ कि इस particular question को मैं theorem of equal ratio से मैं इसको solve कैसे करूँ ये doubt आएगा तो अगर question में कुछ नहीं लिखा है सिर्फ इतना लिखा है solve तो आपको जो easy लगता है आप उससे कर लिजे सही कहने हूँ आपको जो easy लगता है आप उससे कर लिजे बट अगर ऐसा है कि नी मैडम वहाँ पर आपकी teacher ने specify किया है कि नी मैडम आप तो क्या कहते हैं property लगा क solve कर रहो ठीक है तो ऐसे case में आप क्या करेंगे वहाँ पर property लगा के कहेंगे ठीक अगर आप theorem of equal ratio के साथ करना चाहेंगे ठीक है तो आप क्या है आप उसको theorem of equal ratio से करना जैसा question में मिलिखा रहेगा वैसे ठीक है अच्छा ठीक है तो अभी हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं अपना एक important message है इसका में reply कर दूँ ठीक है madam कोई दिक्कत नहीं है बट आप अगर आप में घर पहुंच जाएं तो मुझे एक बार message कर दीजेगा साई को कहकर ताकि इसका हम लोगा दिन वेस ना हो उसको मैं कुछ ना कुछ अपने according time manage करते हुए अगर आप पहुंच जल् तो theorem of equal ratio पर ही है तो ऐसे case में हम लोगों को यह मान के चलना है कि हम लोगों को यह वाला question theorem of equal ratio से ही करना है ठीक है तो आप यह question को कैसे करेंगे theorem of equal ratio से करेंगे बराबर पहला question हम लोग note down कर लेते हैं कि पहला question क्या है और question को attempt करना शुरू करते हैं क्या है question 16x square minus 20x plus 9 ठीक ह minus 20x plus 9 equal to equal to 4x minus 5 अच्छ, अपॉन में, अपॉन में क्या है? यहाँ पर है 8x square plus 12x plus 21 8x square plus 12x plus 21 और the linear में क्या है? 2x plus 3, इदर linear में क्या है? 2x plus 3, इस question को properties को लगा के कैसे solve करते हैं? यह मैं आपको already सिखा चुके हूँ आज की class में मैं यह सिखा रही हूँ कि इस question को अगर theorem of equal ratio से solve करना होता तो आप कैसे करते हैं? है ना? तो आप कैसे करते हैं? मैं यह वह मैं सिखा रही हूँ तो ऐसे case में अगर आपको theorem of equal ratio से करना है या चाहें आपको property से करना है quadratic upon linear वाले जो सवाल होते हैं इनके format का हमीशा एक ही मतलब होता है वो मतलब यह होता है कि आप हमीशा क्या करिए? quadratic का जो यह आखरी term है जिसके पास variable नहीं है इस आखरी term को आप observe करिए ठीक है यहाँ पर आखरी term क्या लिखा है? 9 यहाँ पर आखरी term क्या लिखा है? 21 similarly जब आप theorem of equal ratio से कर रहे हैं तो बाजू में जो linear वाला पार्ट है आप इसके भी आखरी term को observe कर लिए आपने इसके भी आखरी term को observe कर लिया ठीक है? आपने इसके भी आखरी term को observe कर लिया ठीक है मैडम कर लिया क्या यह दोनों के दोनों आखिरी टम्स के रेशो इकोल आ रहे हैं किया बस वो चक करो मतलब यह आपको जो कौड्रेटिक अपॉन कौड्रेटिक दिवी है ठीक है आपको जो कौड्रेटिक अपॉन कौड्रेटिक दिवी है आपको यह चेक करना है कि उस कौड्रेटिक अपॉन कौड्रेटिक का जो 9 अ upon 21 का रेशो और जो बाजू में लीनियर अपॉन लीनियर है उसके कॉंस्टेंट वाले टम्स का रेशो क्या सेम आ रहा है क्या ठीक है बराबर क्या वो सेम आ रहा है क्या तो हमने देखा नहीं माडम यह तो सेम नहीं अगर तुम कार्ड भी लेते हो एसे करके अगर आप कार्ड भी लेते हो तो क्या आपको ऐसा लग रहा है कि आपका LHS और आपका RHS इक्वल है नहीं माडम यह तो बिलकुल भी इक्वल नहीं है तो अगर आपके कॉंस्टेंट जो है कॉड्रेटिक अपॉन कॉड्रेटिक का अगर नॉट इक्वल अगर यह लोग इक्वल नहीं है तो ऐसे केस में जो भी इस कॉश्चन को सॉल करके एक्स की वैल्यू आएगी वो एक्स की वैल्यू कभी जीरो नहीं होगी कैसा है जब आप लोग 4.3 एक्साइज करते थे ना वहाँ लिखके देता था कि एक्स नॉट इक्वल टू जीरो चुलो अगर नहीं भी लिखके रिया लेकिन ठेरम आफ इक्वल रेशो अप्लाई करने से पहले हमें हमेशा यह चेक करना पड़ता है कि एक्स कहीं जीरो तो नहीं है क्योंकि अगर एक जीरो हो गया तो आप ठेरम आफ इक्वल रेशो नहीं इनका रेशो जब आप लेंगे ना तो automatically आप लोगों का क्या जाएगा यह not equal to आएगा और जब यह not equal to आएगा तब आप समझ जाना कि question आप solve करने के लायक है ठीक है question अब यह जो है solve करने के लायक है but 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 madam इसको हम कैसे solve करें तो देखो आपको पूरा का पूरा ध्यान अप अपनी observation पे लगाना है जैसे कि यहाँ पे जो quadratic है यहाँ पे रेखो क्या लिखा है 16x square मैं चाहती हूँ कि बाजू में जो मेरी linear है इसका ये वाला term variable वाला term ये भी 16x square बन जाए तो तुम मुझे एक बात बताओ अगर मैं चाहती हूँ कि मेरा वो जो बाजू वाला है वो भी 16x square बन जाए तो उसको 16x square बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे कुछ ना कुछ नंबर से उसको multiply करना पड़ेगा है ना सिर्व उसको नहीं पूरे के पूरे bracket को ही multiply करेंगे क्योंकि अगर तुम से 4 को multiply करोगे तो 5 बुरा मान जाएगा है तुने मेरे को multiply नहीं किया तो हम लोग ऐसा नहीं चाहते ना तो किस से multiply करें सोचो तो पहले से तो 4x है उसको और किस से multiply करेंगे उसको multiply करेंगे 4x से ताकि 4x into 4x 16x square हो जाए ठीक है फिर हम लोगों ने upon दिया फिर हम लोगों ने upon दिया इस तरीके से फिर आजाएगा आप लोगों का 8x स्क्वेर प्लस यहां पे 12X प्लस 21 अब तुम क्या चाते हो कि जो denominator में जो आपका quadratic है इसके पास लिखा है 8X स्क्वेर तो आप लोगों का जो बाजू वाला है वो भी 8X स्क्वेर बन जाए तो उसको किस से multiply करेंगे सोचो वो जो पुरा का पुरा entire bracket है 2X प्लस 3 उसको मैं कितने से multiply करेंगे उसको multiply करना पड़ेगा again 4X से ताकि 4 तुजा 8 और X into X X square हो जाए यनि कि indirectly हमने किया क्या indirectly हमने ये किया कि हमने multiply किया है हमने multiply किया है क्या multiply किया है numerator and denominator में short form में लिख रही हूँ numerator and denominator को आप पूरी तरीके से full form लिखेंगे of second fraction of second ratio or second ratio by 4X 4X है हमने उसको multiply किया है और साथी साथ में multiply किया देखो theorem of equal ratio ये कहता है अगर आप अपने ratios को किसी number से multiply करते हो divide करते हो plus करते हो minus करते हो तो उसका जो answer आएगा वो बिना operation के लिए वही आएगा after operation भी वही आएगा तो यानि कि इसको हमने equal to के assume कर लिया इस चीज़को हमने equal to क्या कर लिया के assume कर लिया अब ऐसा करने से ऐसा multiplication करने से ये bracket को multiply करने से madam आपको फाइदा क्या मिला करो ना भईया bracket open करो देखते हैं क्या फाइदा हुआ क्या नुकसान हुआ तो ये ना दोनों से multiply होगा इससे भी multiply होगा और इससे भी multiply होगा तो ये हो जाएगा आपका 16x square minus 20x upon में यहाँ आएगा 8x square और यहाँ पे आएगा आपका 12x और यह equal to k बराबर लेकिन इतनी step करने के बाद अब हम क्या करें तो देखो मैंने क्या repeat किया theorem of equal ratio में आप ratios को multiply कर सकते हो आप divide कर सकते हो आप subtract कर सकते हो जो आपको करना है आप वो कर सकते हो अब आपके पास दो ratio है पहला ratio दूसरा ratio पहले ratio में आपके पास 16x2 है दूसरे वाले ratio में भी 16x2 है अब आप इन दोनो ratio को क्या करोगे ताकि ये दोनो 16x2 कट जाए प्लस तो नहीं कर सकते क्योंकि प्लस करेंगे तो 16,16 कितना हो जाएगा 32 तो इसलिए अब आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे जो आपका पहला ratio है उसको तो वैसे का वैसी लिखेंगे लेकिन जो दूसरा ratio है उसको हम लोग इस तरीके से सब्ट्राक करेंगे बराबर और अगर उपर वाले numerator को आपने सब्ट्राक किया है तो denominator को भी आपको सब्ट्राक करना पड़ेगा स्टेप में क्या करो नेक्स स्टेप में यार ब्रैकेट ओपन तो करो तो यहाँ अएगा minus 16x square यहाँ आजाएगा plus 20x upon में आजाएगा आप लोगों के पास 8x square plus 12x plus 21 minus 8x square minus 12x equal to K अब देखो हमारा फाइंगा जो कट रहा है काटो ये कड़ गया, ये कड़ गया, ये कड़ गया, ये कड़ गया, ठीक है, ये कड़ गया, ये कड़ गया, बराबर है, अच्छा, उसके मार आप क्या बचा, इसके मार आपके पास बचा 9 upon 21 equal to K, खताम हो गया कुशन, अगर आप काटना चाहते हो, तो ये चीज आपकी कड जाए यह आजाएगा 3 upon me 7 यह आ गया हमारे पास k का answer तो यह आपकी किस्मत अच्छी है कि सब कुछ cut गया उपर में आप लोगों के पास सिम नमबर नमबर बचा ठीक है यह आप लोगों की किस्मत अच्छी है कि आपके पास सब कुछ cut गया और आपके पास वहाँ पे एक नमबर ब करना था इस question की heading क्या थी solve इस question की heading क्या थी solve solve याने की हमको तो madam यहां से k की value निकालनी थी अब आप x की value कैसे निकालोगे तो देखो कैसा है हमने हमारे जो 2 ratios थे हमने इसको और इस वाले ratio को दोनों को क्या εsume क्या कि दोनों ratio किसके बराबर है कि एक के बराबर है है ना multiply करने से पहले ठीक है multiply करने से पहले चाहा मैंने पहले अज्यूम नहीं किया क्या ठीक है चलो पहले मैं अज्यूम कर लेती हूँ दो में टूको multiply करने से पहले चोटा चोटा मैं यहाँ पर अज्यूम कर लेती हूँ कि let 16x square minus 20x plus 9 upon me 8x square plus 12x plus आपका 21 equal to 4x minus 5 upon me 2x plus 3 equal to k है और इसका reason नहीं देते है theorem of equal ratio यह मैंने अज्यूम किया इसका मतलब जो पहला वाला ratio है उसकी value भी k है जो दूसरा वाला ratio है उसकी value भी k है बढ़ पहला वाला ratio थोड़ा कठीन है क्योंकि उसमें quadratic है दूसरा वाला ratio थोड़ा आसान है क्योंकि वो linear है इसका लेकिन मतलब होई है कि पहले वाले ratio को solve करोगे तो उससे भी वही k की value मिलेगी जो दूसरे वाले ratio को solve करके मिलेगी बढ़ मैडम हमको तो k की value मिल गई है कितनी आई है 3 by 7 तो इस k की value को आप यहाँ पे put करो यह k की value किसकी है यह k की value दोनों ratio की है तो दोनों ratio में से जो second ratio है तो क्या उस second ratio को मैं ऐसा लिख सकती हूँ क्या उस second ratio को मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि 4x minus 5 upon में 2x plus 3 equal to k क्योंकि k वो दोनों की value है वो पहले वाले की value है और वो दूसरे वाले की वाले की value है बट हमने दूसरे वाले के साथ question को हम solve कर रहे है क्योंकि दूसरा वाला simple है आसान है और पहला वाला कठीन है बस अब आपको कुछ नहीं करना है अब आपको चीजों को क्रिस क्रॉस करना है अब आपका answer आगे खतम यानि इससे यह पदा चलता है कि k की value निकालने के बार question को over नहीं करना है उस k की value को वापस से put करना है ठीक है और वहां से further x की value को calculate करना है ठीक है चलो क्रिस क्रॉस किया bracket रैकेट open क किया सब कुछ एक तरफ shifting shifting कर लो देखो क्या आता है 28x minus 6x यह आएगा 22x equal to 35 plus 9 that is 44 so x की value कितनी आएगी 44 upon में 22 तो यहां से x की value कितनी आए 2 तो यहां पे हम लोग लिखेंगे therefore the value of x is 2 यही हमको solve करना था तो यह जो contracting upon linear वाना जो format होता है ना इसको आप दोनों तरीकों से solve कर सकते हो 4.3 में जो सिखाया था उस तरीके से भी कर सकते हो 4.4 में अभी जैसा सिखाया है आप इस तरीके से भी कर सकते हो अगर question में ऐसा नहीं बोला है कि कौन सा तरीका use करना है तो अगर आपको question में तरी तरीका बोल दे कि नहीं आप से property लगा करीच करोगे बिना property के करने का नहीं तो फिर property वाला तरीका और अगर बोल दिया जाए कि आपको theorem of equal ratio से करना है तो फिर आपको theorem of equal ratio से करना पड़ेगा वैसे करेंगे आप तो वो depend करते है कि question में पूचा क्या मैंने आपको दोनों त